और ये इसलिए सिग्निफिकेंट है क्योंकि इसकी विंड स्पीड उस सुपर साइक्लोन से मैच कर रही है और फिलहाल जो सुपर साइक्लोन का डेफिनेशन होता है उसके बारे में तफसील से महापात्रा साहब बताएंगे, जो I am D के डायरेक्टर हैं, डी जी हैं। लेकिन मैं इतना बता दूं कि super cyclone दो सौ पचास किलोमीटर पर आवर की स्पीड से विंड स्पीड होता है और अभी जो सूचना है ये बीस तारीख की सुबह या दिन में किसी वक्त या दोपहर तक लैंडफॉल करेगा। लैंडफॉल पश्चिम बंगाल के दीघा और बांग्लादेश के हटिया द्वीप के बीचों बीच किसी जगह हो सकता है। अगर उसका एक आंकड़ा आकलन लिया जाए तो ऐसा प्रतीत होता है कि सागर द्वीप या काक द्वीप, ये दोनों द्वीप हैं डेल्टा में और वहाँ पर कहीं लैंडिंग हो सकती है। दोनों ही रिहायशी इलाके हैं, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन है। इसके अलावा उड़ीसा का जहाँ तक सवाल है, उड़ीसा के उत्तर पूर्व के जो तटवर्ती ज़िले हैं, मसलन भद्रक, बालासोर, जाजपुर और मयूरभंज, ज़्यादातर इसमें भद्रक और बालेसोर अफेक्टेड होने की संभावना है और ये तटीयवर्ती ज़िले हैं जिससे लगभग सटा हुआ सटता हुआ ये साइक्लोन मूव करेगा। ऐसी परिस्थिति में चूंकि एक सुपर साइक्लोन है और जब लैंडफॉल होगा तब भी यह एक्सट्रीमली सुपर साइक्लोन की कैटेगरी में होगा। इसका मतलब है कि जब लैंडफॉल होगा तब भी विंड स्पीड एक सौ पंचानवे से दो सौ किलोमीटर प्रति घंटे होगी और रिहायशी इलाके में होगी। इसलिए जो I am D ने प्रेडिक्शन दिया है, जितने भी कच्चे मकान हैं, खपरेल के मकान हैं, छत हैं, पेड़ हैं, नारियल के पेड़ हैं, इस पर काफ़ी सीरियस डैमेज हो सकता है। साथ ही साथ इलेक्ट्रिक पोल्स और टेलीकॉम पोल्स का भी सीरियस डैमेज हो सकता है। लाजमी है और ये समझ में आता है कि इस डैमेज के प्रोसेस में लोगों पर भी जान माल का खतरा है, खासकर गरीब लोगों पर जान माल का बहुत बड़ा खतरा है। इसलिए तैयारियां भी उसी के अनुरूप होनी होने की ज़रूरत है। भारत सरकार ने इस डेवलपमेंट को, जिसको एक सडन ट्रांसफॉर्मेशन या रैपिड ट्रांसफॉर्मेशन कहेंगे कि ये ट्रांसफॉर्म हुआ एक सीवियर साइक्लोन से सुपर साइक्लोन की कैटेगरी में, रैपिड ट्रांसफॉर्मेशन, इस रैपिड ट्रांसफॉर्मेशन के मद्देनज़र इसको बहुत गंभीरता से लिया और आज एक ऐसा दिवस है, आपदा प्रबंधन में एक तारीख मानी जाएगी कि जो तीन जो बड़े इसमें प्लेटफॉर्म्स हैं। सबसे कारगर प्लेटफॉर्म होता है नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी, जो एग्जीक्यूटिव प्लेटफॉर्म होता है, उसकी मीटिंग भी हुई कैबिनेट सेक्रेटरी महोदय के अध्यक्षता में। उससे उसके पूर्व माननीय गृह मंत्री महोदय ने, भारत सरकार ने समीक्षा बैठक ली और अंततः माननीय प्रधानमंत्री ने स्वयं, उनकी यह भी हैसियत है कि वह N D M A national disaster management authority के चेयरपर्सन भी होते हैं, तो उन्होंने बैठक ली। तो आप इसी से समझ सकते हैं कि तीन बैठक सिलसिलेवार लिए गए तो कितनी गंभीरता से भारत सरकार इस ट्रांसफॉर्मेशन को ले रहा है। और क्योंकि यह इतने सालों बाद, कई दशकों बाद पुनः सुपर साइक्लोन आ रहा है, इसको हम लोग कमतर नहीं आंकना चाहते हैं और पूरी तैयारी, मुकम्मल तैयारी करना चाहते हैं। और वही बात राज्य सरकारों को कहा गया है और यहाँ से ये भी उम्मीद की जा रही है कि राज्य सरकार उसी के अनुरूप सारी तैयारियां कर रहे हैं। इवैक्यूएशन की तैयारी, जान माल की सुरक्षा की तैयारी, N D R F, S D R F और लोकल पुलिस और अन्य एजेंसियों की तैयारी, ये सारी तैयारियां उसी अनुरूप हो रही हैं, ऐसा हम लोग मानते हैं। मैं आपको प्रेजेंटेशन में केवल एक मैप दिखाना चाहूँगा, अगर आप मैप पर आ जाएं। ये जो मैप है ये आपको साइक्लोन का पाथ दिखा रहा है। आप देख रहे हैं कि लैंडफॉल जो है द्वीप के इलाके में हो रहा है, डेल्टा के इलाके में हो रहा है। वही सागर आइलैंड और हटिया आइलैंड के आसपास का इलाका है, जो कि पश्चिम बंगाल में रिहायशी इलाका है। और इसी पाथवे के अनुरूप हमारी टीमें भी सजाई गई हैं, तैनात की गई हैं। अभी जब मैं आ रहा था तो दो और टीमें लगाई गई हैं। तो इस तरह से अगर ये टीम के आकलन किया जाए एन डी आर एफ की टीमों का, तो पश्चिम बंगाल में कुल उन्नीस टीमें तैनात की जा रही हैं और चार टीमें स्टैंड बाई में रखी जा रही हैं, उन्नीस और चार पश्चिम बंगाल में। इसी तरह उड़ीसा में तेरह टीमें तैनात की जा रही हैं और सत्रह को स्टैंड बाई में रखा जा रहा है। और एन डी आर एफ की टीमें अपनी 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 जगह पकड़ चुकी हैं और कुछ टीमें जो ट्रांजिट में हैं वो आज देर रात तक या कल सुबह अपना जगह पकड़ लेंगी। जो टीमें अपनी जगह पर पहुंच चुकी हैं वो अवेयरनेस ड्राइव और सेंसिटाइजेशन का काम तथा इवैक्यूएशन में मदद कर रही हैं। ये जो आपके सामने साइक्लोन का पाथ है, उसी के अनुरूप हम लोगों ने टीम्स को डिप्लॉय किया है। अगले मैप में वो डिप्लॉयमेंट आ जाएगा। लेकिन ये बात मैं आपके सामने रखना चाह रहा था कि इन टीमों के अलावे जो छः अलग बटालियन हैं एन डी आर एफ के, और भी बटालियन हैं, लेकिन छः बटालियनों को हॉट स्टैंड बाय में रखा गया है, क्योंकि किसी भी समय और फोर्स की ज़रूरत हो सकती है और एन डी आर एफ यूनिट्स की ज़रूरत हो सकती है। इसलिए ग्यारह बटालियन बनारस, नवा नवा battalion Patna, first battalion Guwahati, tenth battalion Vijayawada, fourth battalion Chennai और कोनम, फिफ्थ बटालियन पुणे, इन छह बटालियन में चार चार टीमों को हॉट स्टैंड बाय में रखा गया है और एयरफोर्स से समन्वय है कि सी वन थर्टी एयरक्राफ्ट के इस्तेमाल करते हुए शॉर्ट नोटिस पर इनको अपने गंतव्य स्थल उड़ीसा या बंगाल लाया जाए अगर ज़रूरत पड़े तो। इसके आगे वाले मैप में आप देख सकते हैं जो तैनाती हुई है, हरे रंग में उड़ीसा की तैनाती है एन डी आर एफ की और ऑरेंज में बंगाल की तैनाती है। इस तरह से आप देख सकते हैं इकतालीस टीमें हैं जिसमें से बत्तीस टीमें तैनात हो चुकी हैं और नौ टीमें रिजर्व में हैं। ये टीमों की संख्या घटती बढ़ती रहती है, लेकिन ये मानकर चलें कि जो पूरी तैनाती जितनी होनी चाहिए उतनी कर दी गई है। आगे एक जो पते की बात है वो ये कि सभी एजेंसियों को, चाहे राज्य की एजेंसी हो, चाहे एन डी आर एफ हो या सेंट्रल एजेंसी कोई भी हो, इसमें एक डुअल चैलेंज फेस कर रहा है। साइक्लोन भी है और कोविड नाइन्टीन का भी एक कॉन्टेक्स्ट है। तो कोविड नाइन्टीन के समय में साइक्लोन में रेस्क्यू और रिलीफ का काम करना है, तो ये डुअल चैलेंज है। इसलिए हम लोग सभी तरह की प्रिकॉशंस ले रहे हैं और जो भी सूट्स देने हैं, जिस तरह की एहतियात जिस तरह के एहतियात बरतने हैं, सैनिटाइजर्स और मेडिसिन, जो प्रिवेंटिव मेडिसिन इत्यादि का जो भी है वो सारा मुहैया कराया गया है और फोर्स को दिया गया है। नेक्स्ट,
ସଠିକ ମୁକାବିଲା କରିବା ପାଇଁ ଏନଡିଆରଏଫ ଟିମ୍ ଧାମରାରେ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି।
ये अवेयरनेस ड्राइव का प्रोसेस है, ये भद्रक में है।
ସମ୍ଭାବ୍ୟ ବାତ୍ୟା ଅମ୍ଫାନର ସଠିକ ମୁକାବିଲା କରିବା ପାଇଁ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ଏବଂ ଏନଡିଆରଏଫ।
आगे आगे बढ़ते जाइए, ये भद्रक में ही अवेयरनेस ड्राइव चल रहा है, ये भी भद्रक में, उड़ीसा में। आगे ये केंद्रापड़ा में जागरूकता अभियान, आगे जगतसिंहपुर, बालासोर, सागरदीप पश्चिम बंगाल चौबीस परगना, सागरदीप, हसनाबाद चौबीस परगना, काकद्वीप चौबीस परगना। सो ये एन डी आर एफ की तैयारी और जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो स्टैंड लिया है इस सुपर साइक्लोन के मद्देनज़र, ये मानते हुए कि सुपर साइक्लोन कई दशकों में दूसरी बार फिर आया है, उसके मद्देनज़र ये तैयारी है। और ये मैसेज मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि भारत सरकार ने इसको बहुत गंभीरता से लिया है और उसी के अनुरूप सारी तैयारियां हुई हैं, सारी समीक्षाएं हुई हैं, जो आज प्रधानमंत्री महोदय ने किया, गृह मंत्री महोदय ने किया और कैबिनेट सचिव महोदय ने किया, उसी के मद्देनज़र ये तैयारी है। और इस तैयारी को ग्राउंड पर उतारना बहुत ज़रूरी है, इसलिए स्टेट गवर्नमेंट से भी हमारा अनुरोध होगा कि इसके अनुरूप कार्रवाई करें और इस कार्रवाई में पूरा सहयोग सारी सेंट्रल एजेंसियां देंगी। धन्यवाद।
धन्यवाद। अब मैं रिक्वेस्ट करता हूं D G I M D से कि वो ब्रीफ करें मीडिया को।
नमस्कार, शुभ संध्या। मैं आपके सामने अभी जो स्थिति है cyclone Amphan का, इसके बारे में कुछ बताना चाहूँगा।
Next please. सो अभी cyclone Amphan एक सुपर साइक्लोन के हिसाब से केंद्रीभूत है पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर पे। आपको ये जानकारी होगा कि ये सिक्सटीन्थ मई को एक डिप्रेशन जैसे फॉर्मेशन हुआ और सिक्सटीन्थ इवनिंग को एक साइक्लोन के रूप लिया और आज साढ़े ग्यारह बजे एक सुपर साइक्लोन में परिणत हुआ। सो इसका बहुत रैपिड इंटेंसिफिकेशन हुआ। जैसे हमने प्रेडिक्शन किया था कि सत्रह तारीख को इसका बहुत रैपिड इंटेंसिफिकेशन होगा, ऐसे ही हुआ है। और ये पहले उत्तर पश्चिम दिशा में गति किया और अभी उत्तर दिशा में गति कर रहा है। Next slide please. और हमारा उम्मीद है कि ये धीरे धीरे अभी उत्तर उत्तर पूर्व दिशा में गति करेगा। जैसे आप ये फिगर में देख रहे हैं, जो ब्लैक लाइन है वो अभी तक जो पाथ या ट्रैक है साइक्लोन का वो है, और जो रेड लाइन है वो फोरकास्ट ट्रैक है। तो इसके हिसाब से हम उम्मीद कर रहे हैं कि बीस तारीख को आफ्टरनून से इवनिंग के बीच में वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश तट को दीघा और हाटिया आइलैंड के बीच में सुंदरबंस के आसपास पार करेगा और तब वो एक एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोन स्टॉर्म होगा और इसका wind speed एक सौ पैंसठ टू एक सौ पचहत्तर किलोमीटर पर आवर और गस्टिनेस में एक सौ पचानवे किलोमीटर पर आवर हो सकता है। सो आप इसका विंड स्पीड को कंपेयर करें, आप देखेंगे कि ये बहुत ही इंटेंस साइक्लोन है। इसका एक्सटेंसिव डैमेज या लार्ज स्केल डैमेज करने का पोटेंशियल है और सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट वहाँ होता है जहाँ वो तट को पार करता है। इसलिए सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट इसका वेस्ट बंगाल का जो south and north twenty four Pargana है और ईस्ट मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ ज़्यादा होने का उम्मीद किया जा रहा है। ये जो आप मैप देख रहे हैं ये विंड फोरकास्ट है। इसके हिसाब से कोस्टल उड़ीसा से शुरू करके वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश के इलाका में विंड स्ट्रांग रहेगा। आज रात से कोस्टल उड़ीसा के आसपास जो समुद्र इलाका है वहाँ विंड स्पीड पैंतालीस से पचपन किलोमीटर पर आवर रफ्तार में शुरू होगा और धीरे धीरे बढ़ के North coastal Odisha में बीस तारीख को wind speed एक सौ दस टू एक सौ बीस और गस्टिनेस में एक सौ पैंतीस किलोमीटर पर आवर हो सकता है। अब जब ये तट को पार करेगा वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश कोस्ट को, दीघा और हातिया आइलैंड के बीच में, सागरबन साग, सुंदरबन के आसपास, तब इसका wind speed एक सौ पैंसठ टू एक सौ पचहत्तर, गस्टिंग एक सौ पचानवे के एम पी एच होने का उम्मीद है। इसके साथ साथ माने south twenty four Pargana, north twenty four Pargana और ईस्ट मिदनापुर के साथ साथ जो कलकत्ता, हुगली, हावड़ा डिस्ट्रिक्ट से वेस्ट मिदनापुर है, वहाँ भी स्ट्रांग विंड रहेगा एक सौ दस टू एक सौ बीस kilometre per hour, gusting to एक सौ तीस kilometre per hour. So वहाँ भी मेजर डैमेज हो सकता है। मैं आपको यहाँ बोल के रखूँ, ये जो विंड स्पीड है, ये विंड स्पीड में large scale damage to structures हो सकता है, यानी wide spread damage to thatched houses, tin houses, asbestos houses, slum areas, और इसके साथ साथ uprooting of large avenue trees, और इसके साथ साथ जो पक्का स्ट्रक्चर है, ओल्ड पक्का स्ट्रक्चर है, वो भी इम्पैक्टेड हो सकता है। जैसे अभी आप देख रहे हैं ये रेनफॉल का फोरकास्ट है, जो रेड कलर है वो दर्शाता है कि वो एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल जोन है। हमारा ये उम्मीद है कि वेस्ट बंगाल में स्पेशली कोस्टल डिस्ट्रिक्ट्स में heavy to extremely heavy rainfall होने का उम्मीद किया जा रहा है, यानी south and north twenty four Pargana, west and east Midnapore and Hooghly, Calcutta, Howrah districts में हम heavy to extremely heavy rainfall उम्मीद कर रहे हैं उन्नीस तारीख को और बीस तारीख को। और इसके साथ साथ उड़ीसा में नॉर्थ कोस्टल उड़ीसा डिस्ट्रिक्ट्स में हम isolated heavy to very heavy rainfall भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं। एक्सट्रीमली हैवी मीन्स बीस सेंटीमीटर से ज़्यादा, हैवी मीन्स छः से बारह सेंटीमीटर और वेरी हैवी मीन्स बारह से बीस सेंटीमीटर का रेनफॉल चौबीस आवर्स में। और सबसे बड़ा जो खतरनाक होता है कोई साइक्लोन में वो होता है कि tidal wave. Next slide please, next और नेक्स्ट, टाइडल वेव। ये जो एरिया है वेस्ट बंगाल का, यानी मिदनापुर और south and north twenty four Pargana, वो बहुत शैलो एरिया है। ऐसे ही वहाँ एस्ट्रोनॉमिकल टाइड बहुत अंदर तक आ जाता है। जब साइक्लोन आता है बहुत अंदर तक टाइडल वेव आ सकता है और टाइडल वेव बहुत ज़्यादा भी होता है। मैं आपको ये जानकारी दूं, समग्र विश्व में जितना टाइडल वेव रिकॉर्ड किया गया है, इसमें सबसे ज़्यादा टाइडल वेव इस एरिया में रिकॉर्ड किया गया है साइक्लोन की वजह से, वो है thirteen metres above astronomical tide. इस साइक्लोन की वजह से जो टाइडल वेव होने वाला है, हमारा उम्मीद है कि south and north twenty four Pargana में चार से छः मीटर यानी एक स्टोरी बिल्डिंग का आप थ्री मीटर पकड़ें तो ये दो स्टोरी बिल्डिंग का छः मीटर होता है। सो चार से छः मीटर हाइट का एस्ट्रोनॉमिकल टाइड के ऊपर टाइडल वेव आने का उम्मीद हो रहा है। ऐसे ही मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट में three to four metre tidal wave आने का भी हम उम्मीद कर रहे हैं। और ये टाइडल वेव आफ्टरनून से नाइट तक बीस तारीख को आने का उम्मीद किया जा रहा है। और ये जो टाइडल वेव होता है वो सलाइन वाटर होता है, इसलिए ड्रिंकिंग वाटर का स्कैर्सिटी हो जाता है और इसके साथ साथ जो स्टैंडिंग क्रॉप्स है वो डैमेज हो जाता है और इसके साथ साथ जो हाउसेस है वो भी अफेक्टेड हो जाता है। सो टाइडल वेव से जो इनंडेशन होता है इसके साथ साथ हेवी रेनफॉल की वजह से भी इनंडेशन कंबाइंड हो जाता है। सो साइक्लोन जब क्रॉस करता है तीन तरीके का हजार्ड होता है, इसलिए साइक्लोन को हम मल्टी हजार्ड बोलते हैं। सो जो एक्सपेक्टेड डैमेज है ये विंड के साथ आप देखेंगे, हम एक्सटेंसिव डैमेज टू कच्चा हाउसेस और ओल्ड बैडली मैनेज्ड पक्का स्ट्रक्चर्स को भी डैमेज हो सकता है। तो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स आ जाती है इन स्पीड में, जैसे कोई सिटी एरिया में होर्डिंग्स होता है, वो होर्डिंग्स से आपको प्रोजेक्टाइल जैसे आकर आपको व्हीकल को डैमेज कर सकता है। इसके साथ साथ अपरूटिंग हो सकता है ट्रीज का और टेलीफोन और इलेक्ट्रिक पोल्स भी अपरूटिंग, बेंडिंग वगैरह हो सकता है। रेल और रोड लिंक भी अफेक्टेड होता है, इसलिए इसका रेगुलेशन नहीं तो डाइवर्सन और सस्पेंशन जरूरी होता है। जो स्टैंडिंग क्रॉप्स होता है, प्लांटेशंस होता है, ऑर्चार्ड्स होता है, वो भी अफेक्टेड हो सकता है। और स्पेशली ये जो कोस्टल एरिया में पाम ट्रीज होता है, कोकोनट ट्रीज होता है, वो भी ब्लोइंग डाउन हो सकता है। बूसी ट्रीज लाइक मैंगो वो भी अपरूटिंग हो सकता है। और जो ये जो रिवर एरिया है वो ये डेल्टाइक एरिया है, बहुत सारे छोटा मोटा रिवर्स है वहाँ, क्योंकि वो गैंजेटिक डेल्टाइक एरिया है, Gangetic and Brahmaputra deltaic area है, इसलिए बहुत सारे बोट्स भी वहाँ चलता रहता है। तो जो बोट्स होता है, लार्ज बोट्स, शिप्स भी इसमें डैमेज हो सकता है। इसलिए हम ये सजेस्ट किए हैं कि total suspension of fishing operation twenty तक और रेल एंड रोड ट्रैफिक को डाइवर्सन किया जाए, नहीं तो सस्पेंड किया जाए, और अफेक्टेड एरिया में लोग सेफ एरिया में अंदर रहना चाहिए और इवैक्यूएशन को मोबिलाइज किया जाए। जैसे प्रधान साहब बोल रहे थे, ऑलरेडी इवैक्यूएशन प्रोसेस में है और मोटर बोट्स यानी शिपिंग एक्टिविटी को कम्प्लीटली बंद करना है। Next please. तो वेस्ट बंगाल के हिसाब से इसका इम्पैक्ट उड़ीसा में कम रहेगा, अकॉर्डिंगली डैमेज एक्सपेक्टेड उड़ीसा में कम ही होगा, मगर जो एक सौ दस से एक सौ बीस और गस्टीनेस में एक सौ पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा जो विंड्स हम कोस्टल डिस्ट्रिक्ट जैसे बालासोर, भद्रक जो कि नज़दीक होगा ट्रैक के साथ और जगतसिंहपुर, केंद्रापड़ा हो सकता है, वहाँ भी आपको थेचड हाउसेस में डैमेज हो सकता है और बेंडिंग और uprooting of some power and communication lines भी हो सकता है, पोल्स हो सकता है।
इसमें भी वाइड स्प्रेड डैमेज हो सकता है जो स्टैंडिंग क्रॉप्स है विंड की वजह से और बारिश की वजह से, प्लांटेशन से और चार्ट से और कोकोनट्स भी, स्मॉल बोट्स, कंट्री क्राफ्ट्स वगैरह भी अफेक्टेड होंगे। इसलिए हम ये सजेस्ट किए हैं उड़ीसा के पास जो एरिया है वहाँ भी टोटल सस्पेंशन होना चाहिए। मैं ये बोलूँगा कि उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बांग्लादेश के पास जो entire north Bay of Bengal है वहाँ टोटल फिशिंग ऑपरेशन सस्पेंशन होना चाहिए कोई बीस तारीख तक। और यहाँ भी रेल और रोड ट्रैफिक को कोस्टल एरिया में डाइवर्सन या सस्पेंशन होना चाहिए, इसलिए हम एडवाइस दिए हैं। और पीपल जो अफेक्टेड एरिया है चारों डिस्ट्रिक्ट में घर के अंदर रहना चाहिए जब साइक्लोन पास कर रहा होगा। और सभी मोटर बोट्स या कंट्री बोट्स, स्मॉल शिप्स को भी बंद रखना चाहिए। सो, ये है जो हम जानकारी दे रहे हैं। हर तीन घंटे हम साइक्लोन के बारे में नज़र रख रहे हैं और स्पेशल बुलेटिन इशू कर रहे हैं। ये special bulletin all concern state governments, media और जनरल पब्लिक को भी हम आपके माध्यम में दे रहे हैं। धन्यवाद।
धन्यवाद। I think detail देने के बाद और प्रिपेयर्डनेस की उम्मीद करते हैं कि जो जो भी आपकी एडवाइजरीज हैं, चाहे एन डी आर एफ की तरफ से हो या I am D की तरफ से है, हम सब उसका पालन करेंगे। uh, मेरा नहीं ख्याल कोई अभी प्रश्न किसी का है। Just please take mic.
Sir, आपने कहा कि आप राज्य सरकारों से उम्मीद कर रहे हैं कि वो सहयोग करें, तो क्या आपकी बातचीत हो चुकी है? खासतौर से पश्चिम बंगाल जो गवर्नमेंट है, अक्सर हमने देखा है कि वो सेंटर कुछ भी कहता है तो थोड़ा उनका रवैया हॉस्टाइल रहता है, तो क्या वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट जो है सेम पेज पे है सेंटर के इस पूरे मामले में?
देखिए, जहाँ तक हम लोगों का N D R F.